भारत में कई लोगों को अंगूठी पैनने का शौक होता है, जिसमें नीलम से लेकर विविन रतनों और मूंगा शामिल हैं। आमतर पर रतनों को प्रयाकरतिक खदानों से प्राप्त किया जाता है। वहीं सोने, चांदी और हीरे से बनी अंगूठीों का प्रोसस भी आम लोगों को पता होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि मूंगे की अंगूठी या उससे बनी जॉलरी को किस प्रकार से तयार किया जाता है। और इस कारोबार से जोड़ी लोगों का जीवन कैसा होता है। अगर नहीं तो आज इस बारे में विस्तार से जान लेजिए। कैसे प्राप्त किया जाता है मूंगा। मूंगा यानि कूरल्स जोलरी दिखने में जितनी खोपसूरत और आकरशक लगती है। इससे प्राप्त करना उतना ही मुश्किल होता है। वहीं दुनिया भर में कई जगों पर मूंगे की जोलरी बनाने का कारोबार किया जाता है जो वैश्वे के स्तर पर फैल चुका है। और इस वज़े से कई लोग इस कारोबार में काला बाजारी भी करते हैं। इटली एक ऐसा देश है जो मुंगा के कारोबार के लिए काफी ज़्याद मशूर है। जहां कई सालों से पारंपरिक रूप से मुंगे की जोलरी तैयार की जा रही है। जिससे कारोबारियों का जीवन काफी बहतर डंग से व्यतितो रहा है। लेकिन जिन देशों से मुंगा प्राप्त किया जाता है वहाँ हालात ठीक नहीं है। इसकी सबसे बड़ी वज़ज ये है कि सरकार ने समुदर से मुंगा के खनन को लेकर कुछ नियम कानून बनाए हैं। जिसके तहट एक सीमित मातरा में ही इस किमती वस्तु का खनन किया जा सकता है। शुरुआती दोर में मच्वारों की दल समुदर में गोता लगा कर मुंगा की चटानों से इस प्राकर्तिक ततों को प्राप्त करते थे। लेकिन अब इस काम के लिए मशीनों का इस्तेमाल किया जाने लगा है। ऐसे में ये मशीने ज्यादा मातरा में मुंगा का खनन करती हैं। जिसकी वज़े से मुंगा की प्राकर्तिक चटानों को भी नुकसान पहुँच रहा है। मुंगा एक प्राकर्तिक चीज है और इससे समदर से बहुत मशक्कत के बाद राप्त किया जाता है। इसलिए बाजार में इसकी कीमत भी काफी ज़्यादा होती है। आमतोर पर लोग लाल रंका मुंगा पहना पसंद करते हैं जो एक चमकीला पत्थर होता है। इस पत्थर की गिसाई करके उसे एक रूप दिया जाता है जिसकी वज़े से बाजार में इसकी कीमत काफी ज़्यादा होती है। आपको बताते कि मुंगा की चट्टाने अपने आप वेक्सित नहीं होती हैं बलकि जीवित मुंगों का एक अम्रत अवशिश होता है। रसल जब कोरल पॉलिप्स मर जाते हैं तो वे कठो रूप लेने लगते हैं और कंकाल में तबदील हो जाते हैं। इसके बाद मुंगा का कंकाल दीरे-दीरे पत्थर का रूप लेने लगता है जो लाल से लेकर नारंगी, सफेद या किसी अन्य रंका हो सकता है। जो तिश शास्त्र में मुंगा पहनना सेथ के लिए काफी लाबदाइक मान जाता है, जो मंगल ग्रह का प्रति निद्धित्व करता है। इसमें किसी व्यक्ति को शरीर में उर्जा का प्रवहा मैसूस करना है, तो वह नारंगी रंका मुंगा यानि नारंगी रंकी मुंगा से बनी अंगोठी पहन सकता है। वहीं मुंगा पहनने से शारीरिक बीमारियां भी दूर होती हैं, जबकि खोन से जोड़ी समस्याएं ठीक हो जाती है। कहा जाता है कि मुंगा पहनने वाले व्यक्ति सासी और आत्म विश्वास से भरे हुए होते हैं, जो किसी भी मुश्किल काम को आसानी से पूरा कर सकते हैं। यही वज़े है कि भारत समित कई देशों में मुंगा को जोतिश, शास्त्रो और फैशन को ध्यान में रखकर पहना जाता है, जिसका इस्तमाल करके अललग तरह की जोलरी बनाई जाती है। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जिस प्रकार अंतराश्टी बाजार में मुंगा की मांग बढ़ रही है, वैसे वैसे उसका अवैद खनन करने वाले लोगों की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। इसकी वज़े से ना सिर्फ समुदरी जीवन का संतुलन खराब होगा, बलकि मुंगों की प्रजाती भी नश्थ होने की गगार पर पहुँच जाएगी। आगी क्यों होती है। आज के लिए बस इतना ही, वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर करें, धन्यवाद।